तो jalandhar वासियों, आज आपके लिए वो वीडियो हुई है जिसने jalandhar में धमाल मचा रखा है। 99 रुपीज़ में आपको Unlimited food jalandhar में पहली बार आया है ये, क्योंकि आइटम्स बहुत ही बढ़िया होने वाली हैं। मास्टर शेफ जो है यहाँ के ऑनर, जो अपनी देखरेख में सब कुछ बनवाते हैं, तो इस बात की तो गारंटी होने वाली है कि फूड आपको जो मिलने वाला है ना, बढ़िया क्वालिटी का और बढ़िया टेस्ट में मिलने वाला है। तो चलते हैं अंदर, आइटम सारी देखते हैं और क्वालिटी देखते हैं, टेस्ट देखते हैं, सब कुछ एंजॉय करेंगे आप लोगों के साथ। बढ़िया लगे तो उस फ्रेंड के साथ ज़रूर टैग करना जिसको कम पैसों में बहुत ज़्यादा फूड खाना अच्छा लगता है। तो चलते हैं अंदर और ये देखिए जी, सबसे पहले टिकट काउंटर है यहाँ से, जहाँ पे आपको टोकन मिलेगा। प्लीज़ मैम, ये टोकन 99 रुपीज़ का आपको यहाँ से मिलेगा और ये भैया है यहाँ पे जिनको देना पड़ेगा, जिससे आपको ये प्लेट मिलेगी। को सबसे पहले यहाँ से आइटम जो इनकी हैं सारी इंट्रोड्यूस करवाना चाहता हूँ। ये देख सकते हो आप, बूंदी रायता मिलेगा सबसे पहले, हम थोड़ा सा ज़रूर लेंगे। और एक बात ज़रूर है यार, Buffet में आए हैं इसका मतलब ये नहीं है कि हम फूड को वेस्ट करें। थोड़ा थोड़ा लो, बार बार लो, हज़ार बार लो, यहाँ पे कोई मना नहीं करने वाला आपको, लेकिन लो सिर्फ उतने जितना आप एक बार में खा लो, वेस्ट मत करना। ये देखिए जी, स्पेशल लिखा है, उतना डाले थाली में, व्यर्थ ना जाए नाली में। और वेस्ट करने पर 50 रुपीज़ आपको फ़ाइन भी लगने वाला है। 99 रुपीज़ खाइए, मज़ा लीजिए, फूड इंजॉय कीजिए और फूड की कदर कीजिए, बस इतना ही कहूँगा मैं। इसके बाद आप देख सकते हो सैलेड मिलेगा आपको, प्याज मिलेगा, पुदीना चटनी मिलने वाली है, ग्रीन चिली, किस किस को ये किस किस को पसंद है ये ज़रूर बताओ। तो आगे चलते हैं, हम थोड़ा सा सैलेड भी लेते हैं। कैरेट और खीरा इसमें काट के दिया गया है और पुदीने की चटनी तो हम मिस नहीं करने वाले, क्योंकि ये मेरी तो फेवरेट है। किस किस को पसंद है आप भी ज़रूर बताओ। सैलेड और पुदीना चटनी लेने के बाद फर्स्ट आइटम हम स्टार्टर से स्टार्ट करेंगे, जैसे कि चाइनीज़ इसमें आपको मिल रही है, नूडल्स मिल रहे हैं, ये देख सकते हो आप, नूडल्स लेते हैं हम। और अगली चाइनीज़ आइटम आप देख सकते हो मंचूरियन ग्रेवी वाला, और क्या बात है, ग्रेवी भी मतलब रिच ग्रेवी लग रही है, अच्छा लग रहा है मंचूरियन देखने में भी। दो पीस ज़रूर लूँगा क्योंकि मेरा फेवरेट है मंचूरियन, तो ग्रेवी के साथ अल्टीमेट मज़ा आया। शक्ल सूरत से तो मज़ा आ गया, प्रेपरेशन में मज़ा आ गया देख के, आप चेक कर सकते हो। उसके बाद आते हैं पीस पुलाव, मटर आप देख सकते हो, कोई कमी नहीं रखी गई मटर की। और मटर वाले चावल ये भी हम थोड़े से ज़रूर लेंगे। और इसके बाद देखिए जी दाल मखनी, मैं तो हमेशा बोलता हूँ कि मेरा Buffet कोई भी लंच या डिनर मेरा अधूरा रहता है इस दाल मखनी के बिना, तो ये दाल मखनी हम थोड़ी सी लेते हैं। इसके बाद देखिए जी चीज़ टमाटो, चीज़ टमाटो में देखिए जी पनीर की Buffet में ऑलरेडी मैं कहीं भी शूट कर चुका हूँ ना, तो मुझे लगता है कि पनीर की थोड़ी सी कंजूसी वहाँ की जाती है, लेकिन यहाँ पे मुझे कोई भी कंजूसी नहीं लग रही चीज़ के पीसीस की, तो बहुत बढ़िया लग रहा है। थोड़ा सा हम ये भी लेते हैं। और मशरूम मटर, इसकी प्रिपरेशन और इसकी शक्ल सूरत ये बता रही है कि ये आज की सबसे बेहतरीन आइटम होने वाली है। ये देख के किस किस के मुंह में पानी आ रहा है ज़रूर कमेंट कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया लग रही है। और ये भी मैं ज़रूर लूँगा थोड़ी सी।
और वीडियो के एंड पे एक सरप्राइज़ भी आप लोगों के लिए मैंने ज़रूर रखा है, वो मैं आपको वीडियो के एंड पे ज़रूर बताऊंगा। 99 रुपीज़ में आपको ये मिल रहा है जी। आइटम्स आप देख सकते हो, 1 2 3 4 5 6 7 आइटम्स। और ब्रेड आपको 3 से 4 तरह की मिलने वाली है, जो भी आपको पसंद है वो मिलेगी आपको टेबल पे। उसका प्लस पॉइंट ये है कि अब जब टेबल पे आपको सर्व की जाएगी ना, वो गर्मा गर्म की जाएगी। अगर यहाँ रख देंगे तो लेते टाइम ठंडी भी हो सकती है। ये इनका बहुत ही बढ़िया एक मेरे को आइडिया लगा कि टेबल पे सर्व करते हैं कि गर्मा गर्म आपको आपके खाने के साथ सर्व हो जाए। तो चलते हैं टेबल पे, खाते हैं और टेस्ट बताते हैं। तो प्लेट हमारी सज चुकी है, जिसने इतना धमाल मचा चुका है यार ये फूड पूरे jalandhar में, तो ये ट्राई करना तो बनता ही है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मंचूरियन से। मज़ा आ गया यार। दूसरा पीस खाने के बाद ही बताता हूँ आपको, किसी भी Buffet में मैंने इतना अच्छा मंचूरियन नहीं खाया। ये मेरा अपना पर्सनल रिव्यू था और पर्सनल टेस्ट था, मज़ा आ गया अपने को। और अब लेते हैं नूडल्स। नूडल्स मुझे मंचूरियन के अकॉर्डिंग थोड़े से एवरेज लगे, बट गुड है, आपको ट्राई करना चाहिए। और इसके बाद मैं राइस के साथ, दाल मखनी के साथ राइस लेता हूँ थोड़े से। राइस की क्वालिटी बहुत बढ़िया है भाई साहब। दाल मखनी टिपिकल जो एक होटल्स में दाल मखनी मिलती है ना, वैसी नहीं है, थोड़ी सी देसी स्टाइल की है, बट स्वाद बहुत है, मुझे मज़ा आ गया। इसमें राजमा और ये एक येलो दाल मिक्स की गई है, छोले की दाल जिसको बोलते हैं। 3 आइटम्स मिक्स करके ये देख सकते हो आप, राजमा भी है, छोले की दाल भी है और काली दाल है, मिक्स करके इसको बनाया गया है। मतलब मज़ा आ गया। अब ब्रेड्स आ रही हैं, ब्रेड्स लेते हैं और आपको मैं चीज़ टमाटो और मशरूम मटर का टेस्ट भी बताता हूँ, मज़ा आने वाला है। अब ये देखिए जी, बटर नान और मिस्सी रोटी मैंने मंगवाई है अपने लिए। आप कुछ भी ऑर्डर कर सकते हो ब्रेड्स में जो आपको अच्छा लगता है। तो प्लीज़ अंकल एक पीस ये रखिए, एक मिस्सी रोटी,
एक प्लेन रोटी है, तीन किस्म की रोटी।
3 किस्म की एक प्लेन भी दी जाती है इसके साथ। तीनों में से आप कोई भी ऑर्डर कर सकते हो। और सबसे बेस्ट चीज़ ये देखिए जी, ग्लास वाला वाटर यहाँ पे सर्व किया जाता है। ये नहीं है कि इस चीज़ के भी आपको एक्स्ट्रा चार्जेस यहाँ पे पे करने पड़ेंगे कि एक बॉटल दीजिए पानी की, उसके लिए 20 रुपीज़, ये ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे। तो बहुत बढ़िया बात लगी और वाकई में ये धमाल मचाने वाली चीज़ थी यार। तो बटर नान की क्वालिटी आप देख सकते हो, बढ़िया है, बटर भी की कोई कंजूसी नहीं है इसके ऊपर। तो हम इसकी बाइट लेते हैं चीज़ टमाटो के साथ। चीज़ के पीसेस जो है बहुत छोटे छोटे कट करके इन्होंने सब्जी में डाले गए हैं। चीज़ टमाटो जैसे कि आप सबको पता ही है कि थोड़ा सा मीठेपन में होता है, थोड़ा सा टेंगी फ्लेवर है, मज़ा आया, अच्छा फ्लेवर था। लेकिन मशरूम मटर, जब से मैंने Buffet में प्लेट ये सजाई है ना, मेरी नज़र सिर्फ इस पे थी क्योंकि ये मुझे सबसे बेस्ट आइटम यहाँ की लग रही थी। तो अब बारी आती है मशरूम मटर की। ये देखिए जी, मशरूम मटर की बाइट रेडी है।
जैसी शक्ल वैसी अकल। मतलब ये तो मैं एक बार या दो बार भी और लेके खाऊंगा और इसको फिनिश करूंगा। ओवरऑल 99 रुपीज़ में अगर आपको ये सारी आइटम्स और ऐसे टेस्ट के साथ मिल रही है ना, तो ये पता चल रहा है कि ये जो बनाया गया ना, एक मास्टर शेफ ने अपनी देख रेख में बनवाया है। मज़ा आ गया यार, टेस्ट बहुत बढ़िया लगा। बहुत सारे Buffet शूट कर चुका हूँ मैं, कोई 140 में, कोई 150 में, कोई 200 में, बट ये 99 रुपीज़ में आपको ये मिल रहा है ना, तो टू गुड है। आपको यहाँ पे आना चाहिए और ये खाना खाना चाहिए। खाने की क्वालिटी भी बढ़िया और आइटम्स भी बढ़िया। मैं फूड फिनिश करने के बाद सरप्राइज़ आपके लिए लेके आया हूँ गुलाब जामुन, ये देख सकते हो आप। तो ये गुलाब जामुन जो है ना, ये आपको एक ही पीस मिलेगा और एक ही बार मिलेगा, ये अनलिमिटेड नहीं है। बट 99 में अगर आपको कोई स्वीट डिश दे रहा है ना यार, उससे बढ़िया क्या चाहिए आपको। 99 रुपीज़ में तो एक प्लेट अगर मैं पनीर की ऑर्डर करूं तो वो भी नहीं आती है 100 रुपये में। तो आजकल आपको 100 रुपये में इतना कुछ खाने के बाद गुलाब जामुन भी मिल रहा है, तो क्वालिटी भी गुलाब जामुन की बहुत बेस्ट लग रही है। तो वीडियो की एंडिंग कुछ मीठे के साथ करते हैं। आप भी खाइए मीठा और हम भी खाते हैं। मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो के साथ। Till then take care, good bye.